યમુના નદીમાં જળસ્તરમાં ભયજનક રીતે વધારો થયો છે, જેના કારણે દિલ્હીના વિવિધ વિસ્તાર જળમગ્ન બની ગયા છે. ચાંદની ચોક આસપાસના વિસ્તારોમાં પાણી ભરાઈ ગયું છે. દિલ્હીમાં પાણી ભરાવાને કારણે જનજીવન અસ્તવ્યસ્ત થઈ ગયું છે. અજય યાદવ અમારી સાથે લાઈવ જોડાયેલા છે વધુ વિગતો સાથે. અજય, जिस प्रकार दिल्ली में बाढ़ की परिस्थिति है, अभी तंत्र के द्वारा क्या आयोजन किया गया है लोगों को बचाने के लिए, लोगों को रेस्क्यू करने के लिए?
देखिए, सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि इस वक्त मैं चांदनी चौक से महज 400 से 500 मीटर की दूरी पे स्थित हूँ और यहाँ पर जो नज़ारा आपको दिखाई देगा वो एक तरह से पूरा फिल्मी नज़ारा है। और ये ऐसा ज्वाइंट है जहाँ पर बाढ़ अपने अंतिम चरण में आकर के चांदनी चौक के इलाके में एक तरह से ठहरी हुई है और पानी लगातार बढ़ रहा है। और यहाँ पर इस बाढ़ को देखने के लिए और इसका आनंद लेने के लिए भी लोग आए हुए हैं और साथ ही साथ जो लोग इस बाढ़ में सफर कर रहे हैं वो भी इसी जगह पर अपने अपने रास्ते से अपना सामान लेकर के एक जगह से दूसरे जगह जा रहे थे। अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पे कुछ स्टूडेंट आए थे साइकिल से, उनसे मैंने बात किया कि बाढ़ के इलाके में आप लोग तफरी करने के लिए आए हैं या यहाँ पर आप फंसे हुए हैं, तो उनका, उनकी तरफ से कहा जा रहा था कि जब, जब सुबह इसी इलाके से वो आ, अपने स्कूल जा रहे थे तब यहाँ पर पानी नहीं था, लेकिन जब वो लौट रहे हैं तो यहाँ पर पानी है और उनको राजघाट जाना था, यहाँ से करीब सात से आठ किलोमीटर दूर, यानी वो बच्चे चारों तरफ से फंस चुके हैं क्योंकि जगह जगह न सिर्फ रोड ब्लॉक किए गए हैं बल्कि जगह जगह पानी भर गया है। सामने आप देख रहे हैं ये चांदनी चौक की पार्किंग है और फिलहाल ये खाली चल रही है, लेकिन कितनी तेजी से पानी उसमें भरता हुआ दिखाई दे रहा है। और यहीं से आ, राइट साइड में अगर बात करें तो यहाँ से लाल किला या चांदनी चौक का इलाका साढ़े चार सौ से पाँच सौ मीटर की दूरी पे स्थित है, जबकि ये सामने आप देख सकते हैं कि जो कॉलोनी है वहां पर पानी भरा हुआ है और वहां पर आपको एक गाय भी दिखाई दे रही है जो कि पानी में फंसी हुई है, उसका कोई अल्टरनेट नहीं है कि उसको किस तरह से निकाला जाए। जबकि यहीं से महज पाँच सौ मीटर की दूरी पर स्थित यमुना का पिस्ता का इलाका है, वहां पर एक गौशाला है जिसपे करीब दो सौ से ढाई सौ गाय हैं जिसको चौबीस घंटों से निकालने की कोशिश की जा रही है और लोग आ, प्रशासन वहां पे नहीं, नहीं पहुंच पाया है, लेकिन जो गौशाला के कर्मचारी हैं वो लगातार उनको निकालने की कोशिश कर रहे हैं। तो एक तरह से ये नज़ारा सिर्फ एक जगह का है जो कि एक तरह से कह सकते हैं काफी ऊंचा इलाका है। अगर यहाँ से बाढ़ आगे जाती है तो पूरा लाल किला या कह सकते हैं कि पूरी दिल्ली डूब सकती है। लेकिन जैसा कि अनुमान लगाया गया है कि तीन बजे तक ये पानी लगातार बढ़ेगा और उसके बाद हो सकता है कि अगले दिन से ये बाढ़ उतरना शुरू हो जाए। लेकिन दिल्ली के बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहां पर बाढ़ का पानी न सिर्फ निचले इलाके में घुसा हुआ है बल्कि जो वीआईपी कॉलोनी है वहां तक घुसा हुआ है। उसमें एक एग्जाम्पल पुराना, पुराना पुलिस हेडक्वार्टर की अगर बात करें जो कि इंडिया गेट से महज डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, वहां तक यमुना के बाढ़ का पानी पहुंच गया है। इसी तरह से जितने भी लो लाइन इलाके हैं वहां तो पानी पहुंचा ही है, लेकिन जितनी भी वीआईपी कॉलोनी है और खास करके डिफेंस कॉलोनी और जर्जर कॉलोनी और इसी तरह से मदनपुर खादर, कई सारे ऐसे इलाके हैं जो कि काफ़ी ऊंचे माने जाते हैं, वहां पर भी पानी भर गया है। जबकि उन्नीस सौ अठहत्तर की जब बाढ़ आई थी तब इसी बाढ़ को रोकने के लिए जगह जगह पर तटबंध बनाए गए थे ताकि दिल्ली में पानी घुस न पाए, लेकिन उस तटबंध को क्रॉस करते हुए पानी दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में लगातार पहुंचता चला जा रहा है। तो एक तरह से दिल्ली की स्थिति सामान्य नहीं है। हालांकि इस बीच जो सबसे बड़ा खतरा इस बाढ़ की वजह से है कि अब दिल्ली में पीने का संकट, अ, प-, पैदा होने वाला है, क्योंकि 3 ट्रीटमेंट प्लांट ऐसे हैं जिनको दिल्ली सरकार की तरफ से बंद कर दिया गया है और साथ ही साथ यह भी ऐलान किया गया है कि लोग पानी को बचा करके पिएं या अपने लिए सुरक्षित रखें, क्योंकि ट्रीटमेंट प्लांट जो है वो चालू होने में अगर बाढ़ उतरती है तो उसके मशीनों को सीखने में या उसको ठीक होने में कम से कम 3 से 4 दिन लग सकता है। तो एक तरह से इस बाढ़ के साथ न सिर्फ लोगों को, रहने वाले लोगों को दिक्कत है, पशु जो रहते हैं अलग-अलग इलाकों में उनके जीवन के ऊपर संकट आया है, बल्कि अब पीने का भी संकट, अ, गहराने जा रहा है दिल्ली के ऊपर। तो फिलहाल पानी लगातार बढ़ रहा है और इतना पानी अ, इतिहास में अमूमन जो भी दिल्ली के पुराने जानकार लोग हैं उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि नहीं देखा गया है। 1978 में जरूर जब बाढ़ आई थी तो लाल किले के करीब तक पहुंचा था, लेकिन अभी हम लोग थोड़ी देर पहले जब रिपोर्टिंग किए थे 11 बजे के करीब, तब वहां 4 से 5 फीट पानी लाल किले के पीछे की साइड में, ये पिछली जो दीवार है वहां भर चुका है। यहाँ तक कि फिरोज शाह कोटला का जो स्टेडियम है जहां पे इंटरनेशनल क्रिकेट मैच खेले जाते हैं उसके चारों तरफ पानी भरा हुआ है। पुराना किला के पास पानी पहुंच गया है। इसलिए से दिल्ली के जितने भी ऊंचे इलाके हैं वहां तक पानी टच कर चुका है। तो ऐसे में माना जा रहा है कि अगर 1.5 से 2 फीट अगर और पानी बढ़ता है तो दिल्ली के बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहां पर यह पानी भरेगा और समस्याएं काफी, अ, बढ़ सकती हैं। हालांकि जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो लो-, वो लगातार चल रहा है, लेकिन कहा जा रहा है कि कई सारे ऐसे इलाके हैं जहां पर लोग अभी भी फंसे हुए हैं और उनका, उन तक प्रशासन जो है पहुंच नहीं पाया है। तो दिल्ली की स्थिति सामान्य नहीं है बल्कि भयावह है और कई सारे इलाकों में खाने पीने का भी संकट हुआ है, प्रशासन उन तक नहीं पहुंच पा रहा है। कई सारे लोग मिले जिनकी तरफ से कहा जा रहा है कि उन्होंने अपने सामान को तो निश्चित तौर पे ऊपरी छत पे सुरक्षित रख दिया है, लेकिन आगे वो खाने क्या, खाना खाएं क्या, कहां पे रहें, ये इंतजाम नहीं है। जबकि दिल्ली सरकार की तरफ से कहा जा रहा है कि हजारों टेंट लगाए गए हैं, वहां पर लोग रह सकते हैं, लेकिन जो बाढ़ के इलाके हैं उधर कहीं भी हम लोग ने जहां भी घूमा कहीं पे टेंट नहीं दिखाई दे रहा है और न ही कोई खाने की व्यवस्था दिखाई दे रही है। तो फिलहाल लोग संकट में हैं और प्रशासन को जितना तेजी से काम करना चाहिए प्रशासन उन पर, उन तक उस तेजी से नहीं पहुंच पा रहा है और कई सारे इलाके ऐसे हैं जहां पर लोग अभी भी फंसे हुए हैं और प्रशासन को इसकी जानकारी नहीं है। वो फोन के जरिए या ट्विटर के जरिए तमाम सारे मैसेजेस भेज रहे हैं। जी।
जी धन्यवाद अजय इस जानकारी के लिए। ત્યારે દિલ્હીની અંદર યમુના નદી જે પ્રમાણે પૂર જે આવી રહ્યું છે, યમુના નદીની અંદર દિલ્હીના મોટા ભાગના વિસ્તારોની અંદર પૂરના પાણી ઘૂસી ચૂક્યા છે. એનડીઆરએફ દ્વારા જે ફસાયેલા લોકો છે તેમને રેસ્ક્યુ કરવાની કામગીરી કરવામાં આવી રહી છે. યમુના નદીના જળસ્તરમાં ભયજનક રીતે વધારો થયો છે અને આ જે જળ સપાટી છે જે દિલ્હીની અંદર અત્યારે પૂર પહોંચી ચૂક્યા છે તે વધુ આગળ વધી શકે છે, પરંતુ આવતીકાલથી અથવા તો આજે સાંજથી આ પાણી ઓસરવાના શરૂઆત થઈ શકે છે.